इसलिए बीमा कंपनी द्वारा दावे का निपटान न करना दस्तावेजों की कमी नहीं, बल्कि बीमा कंपनी की सेवाओं की कमी मानी जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी ने किसी न किसी प्रकार का बीमा तो जरूर कराया होगा या फिर कराने की सोच रहे होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट का ये judgement आपके लिए एक वरदान साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर किन परिस्थितियों में डॉक्यूमेंट्स की कमी के बावजूद भी बीमा कंपनीज claim देने से मना नहीं कर सकती। तो चलिए शुरू करते हैं। गुरनेल सिंह बनाम branch manager national insurance corporation limited के मामले में उपभोक्ता गुरनेल सिंह का ट्रक चोरी हो जाने के बाद गुरनेल सिंह बीमा कंपनी से चोरी बीमा दावे के लिए आवेदन करता है, लेकिन बीमा कंपनी उसके चोरी बीमा आवेदन को सेटल करने में विफल रहती है। इस पर बीमा धारक district consumer dispute redressal commission पहुंचा तथा वहां पर इसकी शिकायत की। वहां पर आयोग ने शिकायत का निपटान इस निर्देश के साथ किया कि बीमा कंपनी द्वारा मांगे गए डॉक्यूमेंट्स को शिकायतकर्ता एक महीने के अंदर बीमा कंपनी को देगा। बीमा कंपनी को उस मांगे गए डॉक्यूमेंट के प्राप्त होने के एक महीने के अंदर ही पॉलिसी की सभी नियमों एवं शर्तों के अनुसार इस दावे का निपटान करना होगा। लेकिन असली कहानी तो इसके बाद शुरू होती है। अब बीमा कंपनी द्वारा मांगे गए डॉक्यूमेंट को प्राप्त करने के लिए शिकायतकर्ता आरटीओ पहुंचता है, क्योंकि बीमा कंपनी ने शिकायतकर्ता से उसके ट्रक के आरसी की डुप्लीकेट सर्टिफाइड कॉपी की मांग की थी। लेकिन जब उपभोक्ता उस डॉक्यूमेंट को प्राप्त करने के लिए आरटीओ पहुंचता है तो आरटीओ कर्मी उसको इस आधार पर उस डॉक्यूमेंट को देने से मना कर देते हैं कि चोरी की रिपोर्ट के बाद आरटीओ के संबंधित पोर्टल से उस पंजीकरण को लॉक कर दिया जाता है और ऐसे में उसकी डुप्लीकेट सर्टिफाइड कॉपी निकालना संभव नहीं है। बीमाकर्ता फिर से बीमा कंपनी पहुंचता है और अपनी समस्या को बताते हुए अपनी चोरी दावे के निपटान करने का रिक्वेस्ट करता है। लेकिन जाहिर सी बात है कि पहले भी बीमा कंपनी ने इसी आधार पर इस दावे को रिजेक्ट कर दिया था और दोबारा से बीमा कंपनी अपना वही स्टैंड लेती है और दावे का निपटान करने से मना कर देती है। इसके बाद उपभोक्ता दोबारा से जिला उपभोक्ता आयोग को संपर्क करता है और अपनी समस्या के बारे में बताता है, लेकिन इस बार जिला उपभोक्ता आयोग यह कहते हुए उसके आवेदन को खारिज कर देता है कि मांगे गए डॉक्यूमेंट्स उस शिकायतकर्ता द्वारा पेश नहीं किए गए, जिसके आधार पर उसके दावे को निरस्त कर दिया गया है। और ऐसी परिस्थिति में बीमा कंपनी द्वारा दावे का निपटान न करना बीमा कंपनी की गलती नहीं मानी जाएगी। इसके बाद उपभोक्ता अपनी शिकायत को लेकर स्टेट कमीशन और उसके बाद नेशनल कमीशन पहुंचता है, लेकिन उन्होंने भी जिला उपभोक्ता कमीशन के आदेश को बरकरार रखा और यहां से भी उस शिकायतकर्ता को निराशा मिली। फिर अंत में यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचता है और सुप्रीम कोर्ट पिछले सभी आदेशों को पलटते हुए यह कहता है कि बीमा कंपनी केवल इस आधार पर दावे को निरस्त नहीं कर सकती क्योंकि सभी फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस से यह स्पष्ट है कि शिकायतकर्ता ने उस डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन को प्राप्त करने का भरसक प्रयास किया, लेकिन आरटीओ की टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से वह ऐसा नहीं कर सका और ऐसी परिस्थिति उसके नियंत्रण में नहीं थी।
इसके अलावा उस उपभोक्ता ने वह सभी दस्तावेज बीमा कंपनी के सामने पेश किए जो कि उसके नियंत्रण में थे और वो ऐसा कर सकता था। साथ ही न्यायालय ने यह भी नोट किया कि बीमा कंपनी ने जब बीमा किया होगा तो उस वक्त भी उस वाहन के रजिस्ट्रेशन के प्रति जरूर प्राप्त की होगी, इसलिए बीमा कंपनी द्वारा दावे का निपटान न करना दस्तावेजों की कमी नहीं बल्कि बीमा कंपनी की सेवाओं की कमी मानी जाएगी। और ऐसे मामलों में जहां परिस्थितियां उपभोक्ता के नियंत्रण में ना हो, ऐसे में बीमा कंपनी को ज़्यादा टेक्निकल नहीं होना चाहिए। इसके बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल, स्टेट तथा district consumer dispute redressal commission के आदेश को रद्द करते हुए बीमा कंपनी को चार हफ्ते का समय देते हुए कहा कि इन चार हफ्तों में इस क्लेम को सेटल कर दे तथा इसके अलावा बीमा की राशि पर सात प्रतिशत ब्याज देने तथा लिटिगेशन के खर्चे का पच्चीस हजार रुपये बीमा कंपनी को उस उपभोक्ता को देने का आदेश दिया। दोस्तों, अगर आपको भी बीमा कंपनी द्वारा ऐसी टेक्निकल इशू की वजह से आपके दावे का निपटान नहीं किया जा रहा है तो आप इस judgement का उपयोग करके अपने दावे का निपटान प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। साथ ही आपसे एक रिक्वेस्ट भी करता हूं कि ज़रूरतमंद तक आप ये वीडियो जरूर पहुंचाएं ताकि उन्हें इसका लाभ मिल सके। दोस्तों, ऐसे ही इंपॉर्टेंट जजमेंट्स तथा इंटरेस्टिंग लॉ से रिलेटेड जानकारी हमारे चैनल पर लगातार आती रहती है, इसलिए यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तथा हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो कर लें। मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।